रहता है कि एक ही बार आदमी पैदा होता है एक ही बार मरता है और बाद में क्यामत होती है लेकिन आप देखेगे दुनिया में कि कोई बेरा मुंका मनले डेफेंड डंब होता है पैदा होते ही ब्लाइंड होता है है हैंडीकेप होता है जिसका पैर भी नहीं रहता है और तो अधिन की жaa और दूसरा बात हैं कि मरने का भी तरीका सबका अलग अलग है कोई एक्सिडंट में मर जाता है कोई राइट्स में मरते हैं कोई क्या नेचरल वेस से मरता है तो फो फोटत्व क्यों है दुनिया में मरस्वार्ब है कि इसलाम में हम इस दुनिया में एक बार आते फिर मरते फिर क्यामत पर फिर से उठाया जाते इस दुनिया में एक बार आते तो ऐसा क्यों कि कोई लोग जो पैदा होते है कोई अपाईच पैदा होते किसकी टांग ने किसका हाथ ने ऐसा क्यों कोई लाचार पैदा होते कुरान मजीद में अल्ला ताला फर्माते है कि आपके बच्चे आपके बीवियां आपकी दौलत आपके लिए फितना है आपके लिए इंत्यान है क्योंकि जन्नत में जाने के लिए ताह होना जरूरी नहीं जन्नत में जाने के लिए दौलोजोना जरूविने जन्नत में जाने के लिए ये जिन्दगी हमारे ले इम्तियाने अल्ला के आकामात के मताबिक जिन्दगी को बसर करना चाहिए गुरान मजजीद में अल्या तर्माते है सूर मुलक में सूरा नम्बर 67 आयत नम्बर 2 में अल्लादी खलकल मौत अलहाता अल्ला सुभानाव ताला ने मौत और जिन्दगी पैदा की है ताके आपको जाच सके आप में से अच्छे आमारवारे कौन है तो ये जिन्दगी हमारे लिए एक अम्तियान है आपका अच्छा सवाल था कि क्यों कुछ इन्सान पैदा होते है अपाईच कोई बीमार कोई अच्छे सहत्मन क्यों इसकी वज़े है कि जब आप एक्जामनेशन में बेठते है हर साल एक्जामनेशन पेपर बदलता है के ने अगर आप कहेंगे कि हर वक्ट पेपर सेम रहना चाहिए तो टेस्ट किदर एक्जामनेशन किदर तो अल्ला ताला कहता है कि जिस तरीके से आपको जो नियामत दी उस तरीके से एक्जामनेशन अल्ला ताला उस पेपर को परखेंगा मिसाल के तोर पे अगर examination paper आसान है तो teacher उसको strict तरीके से जाचता है अगर paper मुश्किल है तो examiner उसको आसानी से जाचता है तो उसी तरीके से अल्ला ताला फर्माते कुरान मजीद में आपके बच्चे, आपके family आपकी दौलत आपके लिए फितना है एक test है अल्ला ताला टेस्ट कर रहा है उस बच्चे के वालदें का देखना चाहता है कि अगर बच्चे को पैदा करते हैं पाईच या बच्चा जब पैदा होता दिल के बिमारी के साथ वो देखना चाहता है कि फिर भी उसके वालदें अल्ला पे इमान लाते काने और जितना डिफिकल्ट टेस्ट उतना बड़ा रिवाड आप अगर एक आम बीए ग्रैजुएशन पास करते है तो आपका नाम महेश है वो मिश्तर महेश ही रहेंगा बदलेंगा ने लेकिन अग्जामनेशन पास करते हैं ये पास करने के बदले आपके नाम के आगे लग जाएगा डॉक्टर क्योंकिए मेडिकल एक्जामनेशन पास करना मुश्किल है मुश्किल एक्जामनेशन पास करते हैं रिवाड भी ज्यादा है तो अल्ला ताला अलग लोग को different different examination में डालता है किसी को दौलत देता है किसी को गरीब बनाता है जब दौलत देता है वो देखना चाहता है कि दौलत के बाद ये इनसान जगात दे रहा है के ने खेरात कर रहा है के ने वो गरीब इनसान को जगात में 100% मार्क्स मिल चुके गरीब इंसान को जकात ही नहीं देने का हम बोलते हैं अरे बिचारा गरीब है उसको सव फीसद मांक्स मिल गए जकात में गरीब को सव में से सव मिलता है वो अमीर है जो शायद थोड़ी जकात देंगा तो उसको सव में से शायद दस मांक्स मिले बराबर जकात देंगा तो ज्यादा माक्स मिलेंगे वो गरीब को जकात के टेस्ट में सव में से सव मिलता है उसको जकात देनी के दरमत दीने लेकर उसको शायद दूसरा टेस्ट होगा उसको टेस्ट होगा वो गरीब इनसान एक रूम में हो सकते हैं, 10 लोग रेखे, वो हीजाब पैसा करता है, बराबर से हीजाब करता है, ja Ste, हो सकता है, इनसान अमेर है, उसका बेटा, जैसे अपने अपायश पैसा होता है, तो अल्ला तला देखना चाहता है, काई तो अमेर इनसान को मैंने दौलत दी, एशु आराम दिया अभी उसके बच्चे को अपाइच पैदा करता हूँ देखना चाहता हूँ कि फिर भी अपने रब की अबादत करता है कहने जो आदमी कमजोर रहेंगा और बोलेंगा रहे क्या ये अल्ला ताला नुथ बिल्ला मेरे लिए क्यों ये मुश्किला पेश आता है जो सचा मूमिन रहेंगा वो कहँगा अल्हम दूल्ला फाइदा ओएगा तो भी अल्हम दूल्ला नुक्सान ओएगा फिर भी अल्हम दूल्ला ये मूमिन की जहांच है तो ये दौलत गरिबी, सहथ, अपाइच, दिल की बिमारी, ये टेस्ट है, इसलिए हमें उन लोगों को देखना चाहिए, उन लोगों को मत देखो जो आपके उपर है, आप उन लोगों को मत देखो जो आपके उपर है, मैं कह रहा तो ना मिसाल दे रहा था, वो गाओं का आदमी देखता है गारी चाहिए, फ्लाट चाहिए, भंगला चाहिए, फिर से गाव में आ जाता है, उन लोगों को देखो जो आपके नीचे है, और एक अंग्रेजी में कहावत है, जो मैं उर्दू में चर्जुमात करूँगा, एक शक्स हमेशा रोता था, कि क्यों मेरे पास जूती नहीं है, क जब उसने इनसान को देखा जिसके पैरी नहीं थे, वो अल्ला का शुकरादा का मेरे पैरे तो है, तो अल्ला ताला डिफरेंट लोगो डिफरेंट इम्तियान ले रहा है, इसको दौलत, इसको गुर्बत, इसको सहथ, इसको बिमारी, जो भी है, अगर आप जिस हालत में है अगर अगर अल्ला हमारे खाले का कहना मानते तो इस दुनिया में सफल पाएंगे, यह हमारे लिए इम्तियान ए दुनिया जिस तर एक से सुरुए